हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं Shreyans Kothari लेके आया हूं आपके लिए SS Vocab, that is Shreyans sir's vocab. यहाँ पे देखेंगे क्या आज हम लेके आए हैं, क्या चीज़ आपके लिए छिपी है। जल्दी से लिए चलते हैं आपको SS Vocab पे। दोस्तों आज हम लेके आए हैं कुछ डिफरेंस यहाँ पे सीखने का, कुछ वर्ड्स के बीच का डिफरेंस देखेंगे और हम देखेंगे कैसे उनके बीच में अलग-अलग मीनिंग के अलग-अलग वर्ड्स हैं। चलिए दोस्तों लिए चलते हैं। सबसे पहला वर्ड है ऑब्ट्यूज और एब्स्ट्रूज। ये जो ऑब्ट्यू, ऑब्ट्यूज आपने सुना है, ये वर्ड तो आपने सुना होगा। जनरली वो एंगल जो 90 डिग्री से बड़ा होता है उसे ऑब्ट्यूज एंगल कहते हैं, और वो एंगल जो 90 डिग्री से छोटा होता है वो एक्यूट होता है। एक्यूट तो पेन भी होता है। अगर मान लीजिए कोई एकदम से 90 डिग्री के कम से कोई चीज़ आपको अगर लगाई जाएगी तो आपको दर्द होगा, तो that is acute, यानी बहुत ही ज़्यादा सीवियर पेन। अब सोचिए दोस्तों ऑब्ट्यूज, ऑब्ट्यूज होता है हमारा 90 डिग्री से बड़ा। इस वर्ड को याद करने का तरीका है कि कोई चीज़ अगर बहुत ही, अ, बड़े से अगर आप निशाना लगाएंगे तो वो नहीं लगेगी, यानी मंद बुद्धि, डल। अगर कोई इंसान आपको लग रहा है कि डल है, मंद बुद्धि है, अगर समझ नहीं पा रहा है आपकी बात को, हाफ विट है, कम समझता है, मूर्ख है, फुलिश है, तो उसके लिए सिनोनिम हो सकता है ऑब्ट्यूज। और इसका एब्स्ट्रूज से कोई लेना देना नहीं है। एब्स्ट्रूज तो वो कॉम्प्लेक्स चीज़ है जो समझ ही नहीं आ रही है, गूढ़ बात है जो नहीं समझ में आ रही है। That is hard to understand is known as abstruse. कोई ऐसी चीज जो बहुत ही मुश्किल से समझ आती है उसे कहते हैं एब्स्ट्रूज। तो दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। चलिए लिए चलते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। ये वर्ड ऐसे हैं जो शायद आपने सुने हैं, बहुत सारी बार कंफ्यूज करते हैं हमें। सबसे पहला है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट यानी स्वीकार करना, हाँ भरना is accept. Accept the proposal, proposal स्वीकार कर दिया। सेकंड वाला है एक्सेप्ट के अलावा, उसको छोड़ के, except this I will do this, इसको छोड़ के मैं ये काम करूंगा। सो एक्सेप्ट यानी के अलावा, को छोड़ के। और तीसरा वर्ड है दोस्तों एक्सपेक्ट। एक्सपेक्ट शब्द का प्रयोग वहां किया जाता है जहां उम्मीद की जाती है, आशा की जाती है। जहां आशा है वहां एक्सपेक्ट है। और आपने इसी वर्ड का सुना होगा एक्सपेक्टेंट मदर, ये लड़की उम्मीद से है, आशा से है, यानी प्रेग्नेंट लेडी के लिए एक्सपेक्टेंट लेडी भी कहते हैं उसे। ये तीन वर्ड्स आपने देखे, कुछ और डिफरेंस आपको लिए चलते हैं। चलिए दोस्तों यहाँ उसी से मिलते जुलते दो और वर्ड लेके आया हूँ, एक्सपर्ट और एक्सर्प्ट। डिफरेंस देखिएगा स्पेलिंग का। एक्सपर्ट तो आपको मालूम है विशेषज्ञ है, एक ऐसा पर्सन जो किसी चीज के बारे में विशेषज्ञ है, एक्सपर्ट है उसका। एक्सर्प्ट थोड़ा कम सुनने में आता है। एक्सर्प्ट का मतलब है अंश। आपने एक बहुत बड़ा कोई आर्टिकल है उसके छोटा सा अंश निकाला है, that is excerpt. Excerpt यानी एक्सट्रैक्ट, एक बहुत बड़े आर्टिकल का एक छोटा सा पार्ट, उसे कहते हैं एक्सर्प्ट।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट वर्ड पे लेके चलते हैं। ये दिखने में दोनों सेम है लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस है दोस्तों। एक्चुअली कहा जाए तो दोनों ही ऑपोजिट जैसे ही हो गए। एस्थेटिक, एस्थेटिक्स वहाँ यूज़ लिए जाते हैं जहाँ किसी चीज़ को ब्यूटीफाई करना है, मतलब अगर ब्यूटी करने के लिए जो चीज़ लगाई जाती है वो उसके एस्थेटिक्स हैं, यानी कोई चीज़ को सुंदर बनाना, ब्यूटीफाई करना, उसके लिए जो सामान आता है दैट इज एस्थेटिक। और एसेटिक बिल्कुल उल्टा है दोस्तों, उसका तो ब्यूटी से लेना देना ही नहीं है। ऐसे लोग जिन्हें प्लेजर और पेन से कोई लेना देना नहीं है, बिल्कुल आम जिंदगी जीते हैं, जो प्लेजर और पेन से कोई फर्क नहीं पड़ता है, नॉर्मल जिंदगी, आम जिंदगी, साधु वाली सीधी सादी जिंदगी जो ब्यूटी से परे है, दैट इज एसेटिक जिंदगी। एसेटिक का मतलब है बिल्कुल इन सारी चीज़ों से, राग, द्वेष, मोह सबसे दूर एक वर्ड होता है एसेटिक। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वर्ड पे लेके चलता हूं। यहाँ पे नेक्स्ट वर्ड है हमारा ऑल्टर और अल्टर। तो यहाँ पे जो ऑल्टर शब्द है दोस्तों उसके बारे में देखेगा। ऑल्टर का एक्चुअल मीनिंग होता है बदलना, एज अ वर्ब है बदलना, मैं ऑल्टर करना चाह रहा हूँ मतलब मैं बदलना चाह रहा हूँ। और दूसरा वर्ड है हमारा ऑल्टर। दोस्तों ये जो ऑल्टर है इसे कहते हैं भगवान की वेदी, ऐसी पवित्र जगह जहां भगवान की मूर्ति आप स्थापित करेंगे। ये बहुत सारे धर्मों में यूज़ लिया जाता है। वह पवित्र जगह, वह पवित्र होली प्लेस जहां पे आप भगवान की मूर्ति को स्थापित करेंगे, that is known as altar. तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि कई सारे वर्ड्स के बीच में डिफरेंस मैं लेके आया, ऐसे ही कई सारे डिफरेंसेस और लाता रहूँगा। बिल्कुल बने रहिएगा Digital Tyari चैनल पे। Thank you.